Hello everyone, a very very good evening to all of you. अब एग्जाम्स बहुत पास आ गए, कभी भी सीयू का नोटिफिकेशन आ जाएगा और एग्जाम्स आ जाएंगे। अब बहुत सारे बच्चों की रिक्वेस्ट थी कि मैम आईएफएस का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दीजिए। अभी बहुत सारे कॉलेजेस में इंटरनल्स भी शुरू हो गए और अब फाइनल सीयू का एग्जाम भी आ रहा है, तो अब साल भर तो पढ़ाई की नहीं है मैम, तो अब कुछ हम लोगों को बताइए शॉर्टकट। तो मैं आप लोगों के लिए एक सीरीज शुरू कर रही हूँ फॉर your IFS paper, जिसमें मैं आप लोगों को आईएफएस का द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाऊंगी। तो आज हम लोगों की सीरीज का पार्ट वन है। आज के सेशन में हम लोग जितने भी टॉपिक करेंगे वो टॉपिक से मैं आप लोगों को श्योरिटी दे सकती हूँ, गारंटी दे सकती हूँ, अराउंड 20 टू 25 मार्क्स आपका सिक्योर हो जाएगा। बिल्कुल एकदम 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 गारंटी है, 20 टू 25 मार्क्स आपका सिक्योर होने वाला है। एक और चीज बता दूं, ये जो सीरीज होगी कभी भी ऐसा नहीं होगा कि हम लोग चैप्टर वन करेंगे चैप्टर टू करेंगे, नो, हम लोग इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करेंगे, क्योंकि आपके सीरीज का नाम ही है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑफ आईएफएस और आपका ये हंड्रेड मार्क्स का पेपर है। जितना पढ़ोगे, जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करोगे, पेपर उतना ज्यादा अच्छा होगा। तो चलो आज शुरू करते हैं चैप्टर, कोई चैप्टर नहीं है, टॉपिक की important questions part one. So IFS में एक कंपल्सरी क्वेश्चन आता है, एक या दो क्वेश्चन आता है डिफरेंसेस से, ठीक है। अब हमारे आईएफएस में, पूरे आईएफएस में बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, तो मैं आप लोगों को ऐसे ही कुछ आज इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस कराने वाली हूँ। सबसे पहला डिफरेंस जो बहुत बार आता है वो है ट्रेजरी बिल और सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट के बीच में क्या डिफरेंस है। मैं पहले ही बता दूं, दोनों का मैच्योरिटी पीरियड एक साल तक का होता है। इसको कोई और इशू करता है, इसको कोई और इशू करता है। एक ज्यादा सेफ होता है, एक थोड़ा रिस्की होता है। मैच्योरिटी पीरियड थोड़ा अलग अलग होता है, but up to one year होगा। तो ये मैंने आप लोगों को ब्रीफिंग दे दिया। अब करते हैं दोनों का difference. Treasury bill RBI issue करता है on behalf of central government. Treasury bill कौन इशू करता है? आरबीआई, जो बैंक का क्या है? भगवान, ठीक है। इसका मैच्योरिटी पीरियड कितने दिन का होता है? Less than one year. दो समझ में आया? ट्रेजरी बिल कौन इशू करता है? आरबीआई। इसका मैच्योरिटी पीरियड क्या होता है? Less than one year. इसको हम लोग डिस्काउंट पे इशू करते हैं और पार पे पे करते हैं। इसका क्या मतलब है? किसी चीज का फेस वैल्यू है डेढ़ लाख, मैंने तुमको वो चीज अभी दे दी एक लाख में, तुमने मेरे को एक लाख दिया, मैंने तुमको वो सामान दे दिया। कुछ टाइम के बाद अप टू वन ईयर, मतलब एक साल के अंदर अंदर ही, विद इन वन ईयर तुम वो सामान मेरे को आके लौटा दोगे और मैं तुमको बदले में दे दूंगी डेढ़ लाख। क्यों? क्योंकि वो सामान था डेढ़ लाख का, मैंने तुमसे लिया कितना? वन लाख, है ना। तो इसको बोलते हैं डिस्काउंट पे इशू करना और पार पे पे करना। इसको क्या बोलते हैं? डिस्काउंट पे इशू करना और पार पे पे करना।
इसमें ना बिल्कुल भी रिस्क नहीं होता है ट्रेजरी बिल में। ट्रेजरी बिल को बहुत लोग टी बिल भी बोलते हैं। टी बिल जो होता है ना सबसे सेफ है, सेफेस्ट है, ठीक है। जितने भी मैं आप लोगों को अभी इंस्ट्रूमेंट पढ़ा रही हूँ, मैं आपको एक और बात बता दूं, इससे आपका एक और टॉपिक कवर हो जाएगा, वो है different instrument of money market. वाह, एक के साथ दो टॉपिक, बिल्कुल हम लोग ऐसे ही आप लोगों का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज लेंगे। और एक और बात बता दूं, आपके हर सब्जेक्ट के लिए आपके रिस्पेक्टिव फैकल्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाल रहे हैं ऑन MEPL Commerce Hub पर। चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया, Subscribe करो, बेल आइकन प्रेस करके रखो और शेयरिंग इज केयरिंग भूलो मत। तो अपने कॉलेज फ्रेंड्स, अपने कॉलेज ग्रुप में भी ये वीडियोस डालो, बताओ कि MEPL CLASSES में मैम IFS करा रही है, सर IT करा रहे हैं, अकाउंट्स का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो रहा है, सबके साथ वीडियो सर्कुलेट करो, है ना। शेयरिंग इज केयरिंग। चलो, तो ट्रेजरी बिल कौन इशू करता है? आरबीआई इशू करता है। इसका मैच्योरिटी पीरियड एक साल से कम का होता है। इसको डिस्काउंट पे इशू किया जाता है और पार पे पे किया जाता है, और ये बहुत ही कम रिस्की होता है, ये सेफेस्ट होता है। On the other hand we have certificate of deposit. इसको कौन इशू करता है? बैंक्स और बाकी कुछ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। इसको इशू किया आरबीआई, इसको बैंक्स। इसका मैच्योरिटी पीरियड सात दिन से लेके एक साल तक का हो सकता है। इसका मैच्योरिटी पीरियड कितना होता है? सात दिन से लेके एक साल। ये भी डिस्काउंट पे इशू होता है सेम, और पार पे पे होता है। ये सिक्योर तो है but less than treasury bill. Treasury bill सबसे सेफ है और सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट भी सेफ है but less than treasury bill. दो आपका टॉपिक भी हो गया और एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस भी हो गया। What is treasury bill? Treasury bill issued by RBI on behalf of central government, very safe, issued at discount, paid at par, maturity period less than 1 year. What is certificate of deposit? Issued by bank and financial institution, secure but less than treasury bill, issued at discount, paid at par, है ना, और मैच्योरिटी पीरियड सात दिन से लेकर एक साल। ये था हमारा फर्स्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंस। अब जो हम लोग करने वाले हैं वो करने वाले कमर्शियल पेपर। कमर्शियल मतलब कमर्शियल कंपनी वगैरह जो काम करती है, तो इसको इशू कौन करती है? बड़ी बड़ी कंपनी। कमर्शियल पेपर को कौन इशू करती है? कंपनीज, है ना। इसका मैच्योरिटी पीरियड होता है पंद्रह दिन से लेकर एक साल तक। डिस्काउंट पे इशू, पार पे पे। ये बहुत रिस्की है। क्यों? क्योंकि कंपनी इशू कर रही है, कोई बैंक, आरबीआई, गवर्नमेंट नहीं कर रहा है, कंपनी इशू कर रही है। और ये कमर्शियल पेपर कब इशू होते हैं? जब किसी कंपनी को शॉर्ट टर्म पैसा चाहिए या वर्किंग कैपिटल चाहिए। क्योंकि मैं पहले ही बोल दी, अभी मैं जितने भी इंस्ट्रूमेंट करा रही हूँ सबका मैच्योरिटी पीरियड एक साल तक का होता है, क्योंकि these are the instrument of money market, और मनी मार्केट का maturity period up to one year होता है। तो हम लोगों ने कमर्शियल पेपर के बारे में क्या पढ़ा? कंपनी इशू करती है, मैच्योरिटी पीरियड पंद्रह दिन से लेके एक साल होता है, डिस्काउंट पे इशू होता है, पार पे पे होता है, बहुत रिस्की होता है। और जब कंपनी को शॉर्ट टर्म पैसे या वर्किंग कैपिटल की जरूरत होती है तो कमर्शियल पेपर इशू होता है।
Next we have call money. Call money क्या होता है? जब किसी एक बैंक को जरूरत होती है तो दूसरे बैंक के पास जाता है, यही कॉन्सेप्ट है कॉल मनी। तो ये कौन इशू करता है? एक बैंक दूसरे बैंक को, ठीक है। इसका कोई मैच्योरिटी पीरियड नहीं होता है, याद रखना। क्यों? आज एचडीएफसी को मानो एसबीआई वक्त के टाइम पैसा दिया, जरूरत पे पैसा दिया, तो अब एसबीआई का जब वन वो पैसा वापस मांग भी सकता है, तो इसका कोई मैच्योरिटी पीरियड नहीं होता है। ये इंटर बैंक ट्रांजैक्शन है, तो इसमें कोई इशू और डिस्काउंट वाला कॉन्सेप्ट नहीं है, इसमें कोई रिस्क नहीं है। क्यों? क्योंकि इसको आरबीआई पूरा रेगुलेट करता है। और ये क्यों होता है, क्यों किसी बैंक को जरूरत पड़ती है? आज बै-, हर बैंक को सीआरआर और एसएलआर मेंटेन करना पड़ता है, तो सीआरआर और एसएलआर मेंटेन करने के लिए अगर फंड नहीं बचता है तो ये लोग क्या करते हैं, एक दूसरे बैंक के पास जाते हैं। तो हम लोगों ने अभी क्या पढ़ा, दो C, commercial paper, call money. Commercial paper बड़ी बड़ी कंपनी इशू करती है, कॉल मनी एक बैंक दूसरे बैंक को करता है। कमर्शियल पेपर का मैच्योरिटी पीरियड पंद्रह दिन से एक साल, call money no maturity period, issued at discount, paid at par, no such concept, क्योंकि ये इंटर बैंक ट्रांजैक्शन है। हाईली रिस्की, रिस्क नहीं है क्योंकि रेगुलेटेड बाय आरबीआई। ये क्यों इशू होता है? जब किसी कंपनी को नीड है शॉर्ट टर्म कैपिटल या फिर वर्किंग कैपिटल की, और ये कब होता है? जब हमें आरबीआई के पास सीआरआर मेंटेन करना है। ये हमारे चार इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस थे फ्रॉम द इंस्ट्रूमेंट, जिससे बहुत बार आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो हमारा डिफरेंस है वो है organised and unorganised money market. ये जो मनी मार्केट होता है ना, जिसका मैच्योरिटी पीरियड एक साल का होता है, इसका दो भाग है, दो हिस्सा है, और ऑर्गेनाइज्ड एंड अनऑर्गेनाइज्ड। क्या नाम है? Organised and unorganised. Organised का मतलब है ऐसा मार्केट जहां सारे ट्रांजैक्शन नॉर्म्स, रूल्स, रेगुलेशन से होते हैं। अनऑर्गेनाइज्ड का मतलब है एक ऐसा मार्केट जहां पे सारे ट्रांजैक्शन नॉर्म्स, रूल्स वगैरह से नहीं होते हैं। तो ऑर्गेनाइज्ड, यहाँ सारा ट्रांजैक्शन रूल, रेगुलेशन, लॉ के हिसाब से होगा, यहाँ ट्रांजैक्शन नॉर्म, रूल्स, रेगुलेशन के हिसाब से नहीं होता है। नेक्स्ट, ये जो ऑर्गेनाइज्ड हिस्सा है इसमें कौन-कौन पार्टिसिपेंट है? आरबीआई, बैंक, एनबीएफसी, बड़ी-बड़ी कंपनी। अभी जैसे जितने भी इंस्ट्रूमेंट पढ़े, चार पढ़े ना, अ, treasury bill, certificate of deposit, commercial paper, call money. तो ये कौन थे? आरबीआई इशू कर रहा था, बैंक कर रहा था, बड़ी-बड़ी कंपनी कर रही थी। तो ये मनी मार्केट का ऑर्गेनाइज्ड वाला हिस्सा है। अनऑर्गेनाइज्ड में पार्टिसिपेंट्स कौन होते हैं? चिट फंड वाले, इंडिजीनियस बैंकर, मनी लेंडर, साहूकार, जमींदार, ये सब होता है अनऑर्गेनाइज्ड का participant. Interest rate, money market का जो ऑर्गेनाइज्ड वाला हिस्सा है वहां रीजनेबल इंटरेस्ट रेट लिया जाता है, और अनऑर्गेनाइज्ड में एग्जॉर्बिटेंट, मतलब, मतलब नॉट रीजनेबल, नॉन रीजनेबल, है ना, मतलब नहीं बोलते कि कुछ भी लेना रीजनेबल नहीं होता है। इंस्ट्रूमेंट अभी पढ़े, treasury bill, commercial paper, commercial bill भी होता है, certificate of deposit, call money, यहाँ हुंडी एंड इंडिजीनियस बिल, ठीक है। जेन्युइननेस, यहाँ सारे ट्रांजैक्शन जेन्युइन होते हैं, यहाँ कोई भी ट्रांजैक्शन जेन्युइन नहीं होता है। These are the difference between Organised and unorganised. Organise सारा ट्रांजैक्शन नॉर्म से होगा, यहाँ नहीं होगा। यहाँ इंटरेस्ट रेट जेन्युइन होगा, यहाँ नहीं होगा। यहाँ इंटरेस्ट रेट रीजनेबल होगा, यहाँ इंटरेस्ट रेट रीजनेबल नहीं है। यहाँ पार्टिसिपेंट कौन है? बैंक, आरबीआई, बड़ी बड़ी कंपनी। यहाँ साहूकार, जमींदार, मनी लेंडर, चिट फंड, है ना। यहाँ इंस्ट्रूमेंट क्या है? Treasury bill, commercial paper, commercial bill, certificate of deposit, call money. यहाँ हुंडी एंड इंडिजीनियस बिल। ये आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस था। Moving to the next difference, आज मैं आईएफएस का आप लोगों को इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डिफरेंस कराऊँगी। अब मार्केट, जो स्टॉक मार्केट होता है, जिसको हम लोग कैपिटल मार्केट भी बोलते हैं, वो दो टाइप का होता है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। क्या नाम बोला मैंने? Primary and secondary. इसका मैंने एक शॉर्टकट बनाया C L M N O Q. अगर आप कैलकाटा में रहते हो तो L M N O Q नाम का यहाँ पे एक कैफे भी है, है ना। तो लेकिन पहले बताऊँ एक बात, ये शॉर्टकट मैंने पहले बनाया, कैफे का नाम बाद में आया, तो इन लोगों ने ना मेरा शॉर्टकट चोरी कर लिया। किडिंग, एक कोइंसिडेंस है ये, बट ऐसा है, L M N O Q बोल के कैफे भी है। तो C L M N O Q is our difference for primary and secondary market. Primary market क्या होता है? प्राइमरी मार्केट एक ऐसा मार्केट है जहां पे न्यू सिक्योरिटी ट्रेड होती है, जैसे कि आईपीओ, है ना, जैसे नाइका का आईपीओ आया, पेटीएम का आया, एलआईसी का आया। तो it is a market where new securities are traded for the first time. यहाँ पे एग्जिस्टिंग सिक्योरिटी ट्रेड होती है, इसको बोलते हैं सेकेंडरी मार्केट। ओके, कंट्रोल, है ना, ये किसी के ऐसे कंट्रोल में नहीं होता है, सेकेंडरी मार्केट कंट्रोल में होता है सेबी के, है ना। Location, primary market is not confined to geographical location. Primary market का ऐसा कोई ज्योग्राफिकल एग्जिस्टेंस, बिल्डिंग तुमको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन ये बड़ी बड़ी सिटी और टाउन में होता है, जैसे Bombay stock exchange, Kolkata stock exchange, proper office है इनका, ओन बिल्डिंग। देखो इसी से एक और डिफरेंस हो गया, एक बोला कोई लोकेशन नहीं है, एक बिल्डिंग, इनका कोई बिल्डिंग नहीं होता है, इनका अपना बिल्डिंग होता है, है ना। क्वांटम ऑफ इन्वेस्टमेंट, कहाँ लोग ज्यादा इन्वेस्ट करते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी? सेकेंडरी में। यहाँ पे लेस देन सेकेंडरी मार्केट और यहाँ amount of money is more than primary market. तो ये हम लोगों ने पांच डिफरेंस किए between primary and secondary. Primary market एक ऐसा मार्केट है जहां पे new securities are traded for the first time. Secondary, existing securities are traded. No central control, it is controlled by SEBI. Not confined to any geographical location, it is confined to geographical location. It has no building, it has their own building, like Bombay Stock Exchange, Kolkata Stock Exchange. Amount of money invested is less than the secondary, इसमें more than the primary, यहाँ ज्यादा invest होता है। तो आप लोग जो जीरोधा ये सबसे करते हो वो क्या है? सेकेंडरी है। और जो आईपीओ आप अप्लाई करते हो वो क्या है? प्राइमरी है। ये हमारा था नेक्स्ट डिफरेंस आईएफएस का, primary and secondary. Moving to the next difference, broker and sub broker. Broker कौन है? स्टॉक एक्सचेंज का मेंबर होता है। सब ब्रोकर कौन है? ब्रोकर का भी ब्रोकर, वो ब्रोकर के अंडर काम करता है। दोनों को रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। ये जो ब्रोकर है इनको पूरा स्टॉक मार्केट में इनको सेलर माना जाता है, लेकिन सब ब्रोकर क्या है? They are the agents of the broker. देखते हैं ब्रोकर, ये रजिस्टर्ड मेंबर है स्टॉक एक्सचेंज के, ये ब्रोकर के अंडर काम करते हैं। इनको मेंबर बोलते हैं, इनको मेंबर नहीं बोलते हैं। तो दोनों का मीनिंग, किसको मेंबर बोलते हैं किसको नहीं बोलते। डिग्निटी, इसको सेलर ऑफ सिक्योरिटी माना जाता है, दे फंक्शन अंडर ब्रोकर। सब ब्रोकर का तो एक ही बात है, function under broker, function under broker, है ना। एरिया ऑफ फंक्शन, इसका बड़ा है एरिया, इसका नैरो है। रजिस्ट्रेशन, इसको स्टॉक मार्केट से रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है और इसको ब्रोकर ही रजिस्ट्रेशन दे देता है, सेबी से लेकर देता है, बट सब ब्रोकर को ब्रोकर दे देता है। तो क्या क्या डिफरेंस किए, ब्रोकर जो है रजिस्टर्ड मेंबर है, लेकिन, अ, जो ये सब ब्रोकर है ये क्या है, एजेंट है ब्रोकर के। ब्रोकर को हम लोग मेंबर भी बोलते हैं, ब्रोकर को हम लोग मेंबर भी बोलते हैं, सब ब्रोकर को मेंबर नहीं बोलते हैं। ब्रोकर जो होते हैं वो सेलर ऑफ सिक्योरिटी है, लेकिन जो सब ब्रोकर है वो ब्रोकर के अंडर काम करते हैं। ब्रोकर को सेबी से, स्टॉक एक्सचेंज से रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है, सब ब्रोकर को रजिस्ट्रेशन ब्रोकर ही देता है। इसका स्कोप ऑफ वर्क बड़ा है, इसका छोटा है। ये था हमारा difference between broker and sub broker. अब हम लोग नेक्स्ट डिफरेंस करेंगे और बहुत इंपॉर्टेंट है, money market and capital market, very very important. क्या है मनी मार्केट? क्या है? शॉर्ट टर्म कैपिटल का मार्केट है, और कैपिटल मार्केट क्या है? लॉन्ग टर्म के लिए है। Short term, long term. Risky कम है, ये ज्यादा रिस्की है। यहाँ मेनली बैंकिंग सेक्टर है, यहाँ ऐसा कोई स्पेसिफिक प्लेयर नहीं है। कैपिटल मार्केट में कोई भी हो सकता है। ये शॉर्ट टर्म कैपिटल सप्लाई करेगा, ये लॉन्ग टर्म। तो ये पॉइंट और ये पॉइंट सेम है। Money market is the market for short term capital, and दूसरा पॉइंट लिखना, it supplies short term capital. Capital market is the market for medium and long term capital and it supply long term and medium term capital. Regulation, money market को आरबीआई रेगुलेट करता है, कैपिटल मार्केट को सेबी। कैपिटल मार्केट बोले तो सेबी, स्टॉक एक्सचेंज, है ना। अच्छा, कैपिटल मार्केट में कौन-कौन होते हैं, मनी मार्केट में कौन-कौन होते हैं? मनी मार्केट में इंश्योरेंस, गवर्नमेंट, बैंक वगैरह, और इसमें RBI, cooperative bank, stock exchange, है ना, ये सब होते हैं आपके किसमें, कैपिटल मार्केट में। So this is the difference between money market and capital market, है ना। तो मनी मार्केट क्या है, long term, short term capital देता है, ये long term and medium term, less risky more risky. ये आरबीआई रेगुलेट करता है, इसको सेबी रेगुलेट करता है। इसमें मेनली बैंकिंग सेक्टर है, इसमें ऐसा कोई स्पेसिफिक नहीं है, है ना। इसमें कौन-कौन होते हैं, बैंक, आरबीआई, वही कमर्शियल बिल, टी बिल, ये सब सब मनी मार्केट है। इसमें stock exchange, bank, RBI, cooperative society सब होते हैं। ये था difference between money market and capital market. Moving to the next topic और नेक्स्ट डिफरेंस, SLR and CRR। क्या है SLR and CRR? The PNR, shortcut is DPNR। ठीक है, देखते हैं। D for definition, बोलते हैं CRR, और एसएलआर में क्या डिफरेंस है? एक बात समझो, आज बैंक के पास जितना डिमांड और टाइम डिपॉजिट है उसका एक फ्रैक्शन वो निकालता है सीआरआर और उसको रखता है वो आरबीआई के पास। ये दोनों ही रिजर्व हर बैंक को किसके पास रखने पड़ते हैं? आरबीआई के पास। तो सीआरआर किसका फ्रैक्शन है? टाइम और डिमांड डिपॉजिट का। एसएलआर किसका फ्रैक्शन है? एसएलआर है बैंक के पास जितना डिपॉजिट है टोटल, कैश में हो, लिक्विड में हो, टाइम डिपॉजिट हो, जो भी हो, उसका एक फ्रैक्शन क्या है? एसएलआर। ठीक है। रेट, सीआरआर का रेट हमेशा कम होता है, एसएलआर का रेट हमेशा हाई होता है, जनरली 18%। पेनल्टी, अगर कोई बैंक सीआरआर रखने में फेल हो जाए तो पेनल्टी लगेगा, कितना लगेगा ये याद नहीं रखना है क्योंकि ये चेंज होता है। बट अगर कोई एसएलआर रखना भूल जाए तो एज सच पेनल्टी नहीं है। तो आपको ये तीन डिफरेंस याद रखने हैं, डेफिनेशन, रेट, पेनल्टी। ठीक है, नॉर्म्स भी रख सकते हो, ये अपने ही डिपॉजिट पे कैलकुलेट होता है और ये बैंक के सारे deposit, cash, gold, demand deposit, current deposit, fix deposit, सब पे कैलकुलेट होता है। ये आपका था difference between SLR and CRR. Next difference, development bank and commercial bank, क्या डिफरेंस है? डेवलपमेंट बैंक इंडस्ट्री, एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट के लिए बना है। बेसिकली ये मीडियम टर्म या लॉन्ग टर्म लोन देता है। बट जो कमर्शियल बैंक है जैसे एचडीएफसी, बंधन बैंक, ये क्या करता है? पब्लिक से सेविंग्स लेता है और पब्लिक को लोन देता है। तो मीनिंग लिखा हुआ है दोनों का। डेवलपमेंट बैंक ऐसा इंस्टीट्यूट है जो लॉन्ग टर्म और मीडियम टर्म लोन देता है। कमर्शियल बैंक क्या है? ये क्या करता है? पब्लिक से सेविंग्स लेता है और पब्लिक को टाइम पर लोन देता है, है ना। अच्छा, acceptance of money, development bank कभी भी पब्लिक से पैसा एक्सेप्ट नहीं करता है, बट ये करता है। इसका टाइप तीन टाइप का होता है। डेवलपमेंट बैंक नेशनल लेवल पे होता है, स्टेट लेवल पे और एग्रीकल्चरल लेवल पे। Commercial schedule and non schedule. अच्छा, डेवलपमेंट बैंक हमें किस चीज के लिए इंकरेज करेगा? बोलेगा इंडस्ट्री बनाओ, बिजनेस करो, ये सब चीज के लिए सजेशन देगा। और कमर्शियल बैंक सेविंग करने के लिए, खाता खुलवा लो, सेविंग करो, इसके लिए इंकरेज करता है। कंट्रोल, सेंट्रल जो होती है, गवर्नमेंट जो होती है, वो डायरेक्टली कंट्रोल करती है किसको? डेवलपमेंट बैंक को। और बाकी सारे बैंक को कौन कैलकुलेट करती है? आरबीआई, है ना, कमर्शियल बैंक को। तो ये हमारा क्या था? Difference between commercial and development bank था, जो बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैं पहले करा रही हूँ। डन। तो अभी तक, अभी तक या फिर समझो पूरे ही आईएफएस में जो इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस है वो मैंने आप लोगों को कराया। प्राइमरी और सेकेंडरी मार्केट का डिफरेंस कराया, ब्रोकर और सब ब्रोकर का डिफरेंस कराया, है ना, कमर्शियल बैंक डेवलपमेंट बैंक का डिफरेंस कराया, एसएलआर सीआरआर का डिफरेंस हम लोगों ने किया। ऐसे हम लोगों ने आज बहुत सारे डिफरेंसेस ऑलरेडी कवर किए जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि एक या दो एग्जाम में ये डिफरेंस आता ही आता है। तो डेवलपमेंट बैंक कमर्शियल बैंक का डिफरेंस हो गया। नेक्स्ट सीआरआर और एसएलआर का डिफरेंस हो गया। The PNR is our shortcut. Next मनी मार्केट और कैपिटल मार्केट का डिफरेंस हो गया। Next, broker and sub broker का डिफरेंस हो गया। प्राइमरी एंड सेकेंडरी मार्केट का डिफरेंस हो गया। और ऑर्गेनाइज्ड एंड अनऑर्गेनाइज्ड का डिफरेंस हो गया। ऑर्गेनाइज्ड मार्केट क्या है, अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट क्या है। अच्छा, और certificate of deposit, treasury bill हो गया, कमर्शियल बिल और कॉल मनी हो गया। इतने सारे हम लोगों ने आज डिफरेंसेस किए आईएफएस में। तो आज की जो हमारी क्लास थी वो किस पे थी? All the important differences of IFS. एक या दो और बचे जिसके लिए मैं एक और वीडियो डालूंगी, उस वीडियो से आप लोग बाकी डिफरेंसेस भी करोगे। तो दो क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा एग्जाम में, एट एट मार्क्स का भी मिल सकता है, दस दस मार्क्स का भी मिल सकता है। कहाँ से? इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस से, ठीक है। तो ये हिस्सा हम लोगों ने कर लिया है, इंपॉर्टेंट डिफरेंस, ठीक है। तो बहुत सारा डिफरेंस किया, इससे दो क्वेश्चन जरूर मिलेगा। तो 20 से 25 मार्क्स आईएफएस का आपका सिक्योर हो सकता है अगर ये वीडियो आप खुद भी देखो, बाकी लोगों के साथ भी शेयर करो, कॉलेज ग्रुप में भी डालो। तो आज हम लोग यहीं तक रखेंगे। मेक श्योर कि आपने चैनल को Subscribe कर दिया है, Press The Bell Icon. आप अपना फीडबैक और जो भी आपको क-, क्वेरी है आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हो। मैंने आईएफएस का आज से शुरू किया है आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज। पार्ट 1 में हम लोगों ने आईएफएस के सारे इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस किए। पार्ट 2 में क्या करेंगे, दैट इज सस्पेंस। तो आप लोग चैनल को Subscribe करके रखना, आपको जरूर नोटिफिकेशन मिल जाएगा। फिर हम लोग मिलेंगे आईएफएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। Thank you all of you, all the very best.